स्वागत है आप सबका thirty day fitness series day four में। और आज मैं ट्रेन कर रहा हूँ एब्स और लेग्स को। जी हाँ, ये वही मसल है जिन्हें बहुत लोग अवॉइड करते हैं, क्योंकि लेग लगाने के बाद जो पेन होती है वो बर्दाश्त नहीं करी जाती। पर मैं तो इस बात को मानता हूँ कि नो पेन नो गेन। अगर पेन बर्दाश्त नहीं कर पाओगे तो गेनिंग कैसे करोगे? इसलिए आओ शुरू करते हैं वर्कआउट को। एब्स की एक्सरसाइज मैंने शुरू कर दी है और ये रही मेरी पहली एक्सरसाइज। इसके मैं लगा रहा हूँ ट्वेंटी वन रेपिटेशंस और इसके रहेंगे तीन सेट। और I hope आपने ब्लॉग को लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। आपका एक लाइक मेरे लिए एक motivation है, तो मेरे को मोटिवेट रखें और अपना कमेंट करके लाइक करके अपना प्यार दिखाएं। अभी परफॉर्म कर रहा हूँ दूसरी एक्सरसाइज, इसके लगाऊंगा पंद्रह रेपिटेशन और तीन सेट। ये भी एब्स के लिए एक अच्छी एक्सरसाइज है। और तीस दिन का जो फिटनेस चैलेंज मैंने ले रखा है, और तीस दिन के बाद जब आपको मैं बॉडी दिखाऊंगा उसमें एब्स भी एक मेजर रोल प्ले करेंगे कि वो भी एक बॉडी के लुक को चेंज कर देंगे। इसलिए एब्स को भी मैं अच्छे से ट्रेन कर रहा हूँ। और जो आपका काम है वो भी आप अच्छे से करें, ब्लॉग को लाइक करें और प्यार दिखाएं। अभी परफॉर्म कर रहा हूँ मैं एब्स की तीसरी एक्सरसाइज, इसके भी लगाऊंगा ट्वेंटी वन रेपिटेशन के साथ तीन सेट। और अगर तो आप इस ब्लॉग को ऊना हिमाचल से देख रहे हैं फिर तो आप इस चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऊना हिमाचल के अंदर पहले ही फिटनेस ब्लॉगर काफ़ी कम है और मैंने स्टार्ट करा तो आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए एक बहुत बड़ी motivation है। तो अगर आपने अभी तक day one, day two, day three का ब्लॉग नहीं देखा है तो वो ऊपर पिन कर रहा हूँ, आप जाके वो भी देख लें, वहाँ भी अपना प्यार दिखाएँ। अभी परफॉर्म कर रहा हूँ एब्स की लास्ट एक्सरसाइज, इसके भी लगाऊंगा ट्वेंटी वन रेपिटेशन के साथ तीन सेट। ये भी एब्स के लिए एक अच्छा वर्कआउट है। इसके बाद abs workout एंड है और फिर अब शुरू करूँगा leg workout, और वो एकदम धांसू होने वाला है, एकदम ज़बरदस्त होने वाला है। अभी परफॉर्म कर रहा हूँ लेग की first exercise goblet cyclist squat. इसमें यूज़ कर रहा हूँ मैं ट्वेंटी के जी का डंबल और इसके लगाऊंगा चार सेट और इसकी रहेंगी eleven to nine repetition muscle failure तक। और ये रहा लेग का फर्स्ट वर्कआउट। इसमें ही पंप काफ़ी अच्छा आ जाएगा और काफ़ी स्ट्रेंथ लगेगी इसी वर्कआउट के अंदर। बाकी बढ़ते हैं इसके बाद सेकंड वर्कआउट की तरफ। परफॉर्म कर रहा हूँ दूसरी एक्सरसाइज लेग प्रेस। इसमें जो वेट यूज़ कर रहा हूँ वो यूज़ कर रहा हूँ एटी के जी और इसके लगाऊंगा इलेवन टू नाइन रेपिटेशन के साथ फोर सेट मसल फेलियर तक।
ये भी एक काफ़ी अच्छा वर्कआउट है लेग के लिए। और सच बता रहा हूँ, जो पेन होएगी अभी नहीं होएगी, वो leg workout ख़त्म करने के बाद सुबह जब उठूँगा वो तब रहेगी। बस जो वो पेन सह लेता है उसका मसल बन जाता है, जो वो पेन नहीं सहता है वो leg day स्किप कर देता है। अभी परफॉर्म कर रहा हूँ तीसरी एक्सरसाइज, इसके भी लगाऊंगा 11 टू 13 रेपिटेशन। वेट यूज़ कर रहा हूँ 30 के जी और इसके भी रहेंगे 4 सेट। लेग के अंदर मोस्टली मैं 4 सेट ही लगाता हूँ ताकि जो मसल है वो अच्छे से ट्रेन हो जाए। अभी परफॉर्म कर रहा हूँ लास्ट एक्सरसाइज लंजेस, इसमें वेट यूज़ कर रहा हूँ 40 के जी, इसके भी 21 रेपिटेशन के साथ रहेंगे 4 सेट। मेरे अकॉर्डिंग आपकी बॉडी के जितने ही मसल जो कि बाहर से दिखाई देते हैं उन सभी मसल्स का शेप में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आपकी पर्सनैलिटी गुड लुकिंग और डैशिंग बनेगी। बाकी मिलते हैं Day 4 के अंदर। Stay tuned, stay healthy, stay connected.